नमस्कार आप देख रहे हैं हर्याना न्यूज एक्स्प्रेस और मैं हूँ आपके साथ चबी आईए रुक करते हैं इस वक्त की बड़ी ख़बर की और अमबाला में अपनी मांगो को लेकर भाति किसान यूनियन चड़ुनी इंग्रुप के किसानों ने उपायफ्ट कारले में अर्धिनगन होकर प्रदर्शन किया और इंतिकाल की कौपियों को जला कर रोज पकट किया मेडिया से बाचीत करते हुए किसानों ने बता कि शहीद भकस्तिंग के चैन दिवस पर शुल्क मलकान जमीनों की मांगों को लेकर पूरे हर्याना में डिस्ट्रिक्ट हैट क्वार्टर पर प्रदर्शन किया जा रहा है किसानों ने अर्धिनंगन होकर सुपीम कोट के ओर्डर और हर्याना सरकार के और से जो इंतिकाल तोडने के लिए ओर्डर दिये हैं उनकी कौपियां जलाई वहीं दूर्सी तरफ कसानों ने बारिश की वज़ा से पूरे हर्याना में बरबाब भी फस्टों की गिर्दावरी करवाने मुआफ़ा देने और शेमाहिने के लिए बैंकों की रिकवरी रोपने के बारे में यापन दिया इसके साथे उन्होंने शामलात जमीनों के बारे में का कि अंबाला में 20,000 एकर से उपर की जमीने हैं जिसके बारे में उन्होंने बताया कि सरकार ने कारवाही रोग दी थी लेकिन बार में कोछ में अपना वकील भी पेश कर दिया था उन्होंने का कि सरकार बोलती कुछ है और करती कुछ है इसके साथी किसानों ने का कि सरकार ने किसानों को है तरह से परिशान किया हुआ है पसल खरीद नी हो या बेचनी हो धान खरीद नी हो उसके लिए हर्टाल करनी बोगती है और हुने का कि सरकार ने मजदूर किसान जवान हर वर्ग को परिशान किया हुआ है अन्बाला से हमारे विशेश संद्वादा ता सुरेंदर भारत द्वाज की रिपोर्ट आज हमारी मांगती तो जुबला मालकान जमीने है मस्तर का मालकान जमीने है उसको लेके आज हमने सीधे आजम बाग सिंग के जन्म तिधी पे पूरे हर्याना में आज डिश्टिक हाइड कोर्ट पर दर्शन है अर्द नंगन होके हमने सुप्रिम कोर्ट का जो ओर्डर है उसकी कापिया जलानी है और हर्याना गोर्मेंट ने जो ओर्डर दिया डिश्यों को कि इंतिकाल तोड़ने के लिए उसकी कारएं जिलाने के लिए आजंड़ आजम यहां पर पहुँंचे थे और वो कापी यहां पर जड़ाई हैं और दूसरा हमारा एक लापटरैन है उसमें हमने मांग किय इस पूरे हरोने दूजा लिए जो रेकवरी है वेंकों की उसको रोक दिया जाए और मौजा जल्दी से जल्दी किसान को दिया जाए ताकि वह अगली फसल अपनी पीज सके शामला जमीनों पर भी कारवाई रोक की हुई है सरकार ने अंबाला में कि इन जमीन है अंबाला में बहुत जमीन है पीस हजार एकड़ से उपर है रोक तो देती है थोड़ी ज़ेर में बाद में अभी जैसे पहले ने रोक भी लगा दी और हाई कोट में तारीक प्रेपना वकील भी पेस कर दी है वकील ने बड़ी गर्मी दिखाई जज को करना पड़े थोड़े ठंडर हो इतनी गर्मीन है प पहले किसानों के गर्दोरी कराई जाए इस पेसल और किसानों को मौज़ा दिया जाए ताकि वो अगली हसल अपनी बीज सके हम भारतिया किसान यूनियर के अच्वरोनी करूप से आए है और सरकार जब से यह सरकार आई है 2014 से लेके उस थे उसके बाद हर एक वर्ग गरीब मज़दूर किसान जवान सब दुखी होए पड़े हैं अब किसानों को इतना इतना परशान कर रखा है कि जब भी हमें फासल खरीदनी पड़ती है या बेचनी पड़ती है कुछ भी करना पड़ता है अगर हम जाएंगे बजार में खाद खरीदने के लिए तब इनको हड़ चार सार अगनी पती योजणा चला दी वह भी हमारे बेटे हैं और हर जग यानिके हमारे को परशान करने पर तुले होए एक साल बैठके वहां पर 7,5 सुच जानने कुर्बान करने के बाद भी सरकार को अकल मी आई यह हमारे को मारने के ऑपर खड़ी है हमारे को क्या है हरे वर्ग परशान है मजदूर देखो वो परशान है किसान देखो वो सड़क पर जबांद देखो वो सड़क पर तो क्या यह सरकार महमस्ध देश को चलाएगे जो एक सान और जवान को सभाल पाती है हमारे फेस्बुक पेज को लाइक फॉलो और शेर करें साथ ही यूट्यूब चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और ताजा खबरों के लिए बैल आइकॉन को दबाना न भूले